लिम्रा न्यूस हम दिखाते हैं सच देश प्रदेश की सभी सची खबरों के लिए देखते रहें लिम्रा न्यूस वाली फोटो सोशल मीडिया पर लगतार वाइरल हो रही है लोग राहूल गांधी की जम कर तारीफ कर रहे हैं शशी थरूर ने भी इस फोटो को शेर किया उन्होंने लिखा मा तो मा होती है उनका कोई तोल नहीं होता कॉंग्रेस की भारत जोड़ यात्रा दो दिन के अपकाश के बाद आज फिर करनाटक के मांडिया जिले में राहूल गांधी के नितरत में शुरू हुई यात्रा में पहली बार कॉंग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी भी शामिल हुई यात्रा के दोरान सोनिया गांधी के जूते लूज होने बर राहूल गांधी उन्हें बांधते हुए नजर आए इसका फोटो वा वीडियो सोशल मीडिया पर लगातार वाइरल हो रहा है करनाटक कॉंग्रेस अध्यक्षवर राज के पूर्व मंत्री डीके शिपकुमार ने इस मौके पर कहा कि विजय दश्मी के बाद अब राज में कॉंग्रेस की विजय होगी हम राज में सत्ता में आ रहे हैं और भाजबा की दुकान बंद होने वाली है हमें गर्व है कि सोनिया गांधी राज की सडकों पर उत्री हैं करनाटक में आज भारत जोडो यात्रा पांडो पुरा से नाग मंगला तालुका तक जाएगी सोनिया गांधी ने कल दशेहरे पर मैसूर जिले के HD कोट विधान सभा के बेगुर गाउं में भीवना कोली मंदिर में पूजा अर्चना की थी वे आज मांडिया जिले में पधियात्रा में शामिल हुई बुद्वार को राहुल गांधी ने उनके साथ दशेहरा मनाया वे काबीनी बांध के पास एक रिजोर्ट में रुकी थी कॉंग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी सोमवार को दो पहर मैसूर पहुची मंगलवार वा बुद्वार को दो दिन भारत जोडो यात्रा का अपकाश था गुरुवार को जब मांडिया से भारत जोडो यात्रा फिर से शुरू हुई तो राहुल गांधी के साथ सोनिया गांधी भी उसमें शामिल हुई इसे लेकर जनता में काफी उत्सा भी देखा गया इससे कॉंग्रेज नेताओ वाकार करताओ का उत्सा कई गुना बढ़ गया था भारत जोडो यात्रा की शुरुवात के वक्त सोनिया गांधी विदेश में अपना इलाज करवा रही थी उसी दोरान वक्त उनकी मां का निधन भी हो गया था इस पर गांधी परिवार इटली गया था सोनिया गांधी हाल ही में स्वदेश से लोटी है हालिया चुनावों में सोनिया गांधी स्वास्त कारणों से चुनाव प्रचार में शामिल नहीं हो पाई थी रम्बे समय बाद वे पार्टी के किसी बड़े सार्वजनिक कारक्रम वकार करताओं के बीच सम्मीलित हुई हैं।